वो कालू का पेड़ तो बिल्कुल सूख गया था। जब कबूतर ऐसा देखता है तो वो कालू के पास आता है, कहता है, कालू भैया क्या आप मुझे ये पेड़ बेच दोगे? तो कालू मन ही मन सोचता है, ये पेड़ तो सूख गया है, ये कबूतर मुझे पागल लगता। अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें बेच दूंगा, लेकिन मुझे पैसे देने पड़ेंगे। तो उसके बाद कबूतर उसको पैसे दे देता है। कालू कौवा उन पैसों को लेकर मौज मस्ती करने के लिए निकल जाता है। दूसरी तरफ वो कबूतर सोच रहा था, ये पेड़ तो सूखा है, लेकिन मैं इसकी सेवा करूँ ना तो ये फिर से हरा भरा होगा और मुझे मीठे मीठे फल देगा। वो ऐसा सोच रहा था। उसके बाद कहता है, अपने चाचा के पास जाता हूँ, वो मुझे बताएंगे इस पेड़ के साथ क्या करना चाहिए जिससे मैं इसे हरा भरा कर सकूँ। जब तक कबूतर अपने अंकल के पास जाता है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एक लाइक कर दो और प्यारा सा कमेंट भी कर दो। कबूतर तो अपने चाचा के पास जाता है, उनसे पूछता है, चाचा जी मैंने एक सूखा पेड़ खरीदा है, क्या आप मुझे बता सकते हो कि मैं उसकी क्या सेवा पानी करूं जिससे वो फिर से हरा भरा हो जाए? बेटा, सूखे पेड़ को हरा करने के लिए उसमें सूखी पत्तियां और घास डालो और उसे अच्छा सा पानी डालो, तभी वो हरा भरा होगा। तो उसके बाद कबूतर तो अपने पेड़ के पास आ जाता है, वो उसे पानी डालता है और सूखी घास फूस डालता है। कुछ ही दिनों बाद वो पेड़ तो बहुत अच्छा महसूस करने लगता है। वो कहता है, आहा अब जाके मजा आया, मुझे तो अब सांस में सांस आई, तुम्हारा शुक्रिया कबूतर, अब मैं आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया रसीले फल दिया करूंगा, आप मुझे रोज ऐसे ही पानी देते रहना। वो पेड़ तो कबूतर से कहता है, अब मुझे सूखे पत्तों की जरूरत है, भोजन की ज्यादा जरूरत है, पानी की कम जरूरत है, क्योंकि सर्दियों के दिन है। उसके अगले दिन ही कबूतर तो उसे सूखी पत्तियां और घास उसकी जड़ों में डाल देता है, जिससे पेड़ बहुत अच्छा महसूस करता है और कुछ ही दिनों बाद हरा भरा हो जाता है। ये देखकर तो कबूतर बहुत ज्यादा खुश था, कहता है अब तो रसीले फल लगेंगे, खाऊंगा और अपने दोस्तों को भी खिलाऊंगा। तो ऐसे कबूतर और पेड़ आपस में बातें कर रहे थे। कुछ ही दिनों बाद उस पेड़ में तो रसीले लाल लाल फल लगते हैं। ये देखकर तो कबूतर बहुत खुश होता है और वो उन्हें तोड़कर खाने लगता है। पेड़ को भी बहुत अच्छा महसूस होता है। वो कबूतर तो नदी पर पानी पीने गया था। इधर कालू कौवे के सारे पैसे खत्म हो जाते हैं तो वो जंगल में वापस आता है। वो देख पेड़ तो फिर से हरा भरा हो गया और इस पर फल लगे हैं, अब मैं उस कबूतर से ये पेड़ कैसे हथियाऊं, वो इसी के बारे में सोच रहा था। अभी कबूतर वहां पर आ जाता है। अरे कालू कौवे, तुम इस पेड़ के पास क्या कर रहे हो? कबूतर उससे ऐसा कहता है, मैंने तो सिर्फ तुम्हें पेड़ बेचा था, इन फलों पर अभी भी मेरा अधिकार है, तुम इन फलों को नहीं खा सकते। कालू कौवा तो कबूतर से ऐसा कहता है। उसके बाद वो दोनों आपस में लड़ने लगते हैं। कबूतर कहता है, जिसने मेहनत की फल भी उसी के होंगे। वो आपस में ऐसे लड़े मरे जा रहे थे। तभी वहां पर tunichidiya आ जाती है। वो कहती है रुको जरा, मुझे बात करने दो। उसके बाद वो कहती है ठीक है कालू, तुम सही कह रहे हो, फल तुम्हारे ही हैं। कालू कौवे तुम इन फलों को खा सकते हो, लेकिन तुम कबूतर के पेड़ पर नहीं बैठोगे, बिना बैठे इन फलों को खाओ। तो उसके बाद कालू कौवा कहता है हाँ हाँ मैं तो खाऊंगा ना फल, फल तो मेरे ही हैं। तो जैसे ही वो फलों को खाने को करता है, पेड़ की एक डाली उसके सर में आती है और जोरों से लगती है। अरे मर गया, पेड़ ने मुझे मारा, पेड़ ने मुझे मारा। कालू कौवा तो ऐसे कह रहा था, जो मेहनत करेगा उसी को फल खाने को मिलेंगे। वो पेड़ तो कालू कौवे से ऐसा कह रहा था। उसके बाद कालू कौवा तो वहां से चला जाता है। कबूतर अपने सारे दोस्तों को वो लाल लाल मीठे फल खिलाता है। उसके बाद कबूतर तो अपने पेड़ के साथ हंसी खुशी से अपना जीवन जीने लगता है। वो बीमार बुलबुला को फल ला कर देते हैं। कालू कौवा और गोरी कौई जंगल में आए दिन तबाही मचाते थे। वो किसी का घोंसला देखते तो उसे जमीन में गिरा देते, वो किसी पंछी को देखते तो उसके साथ झगड़ा करने लगते। ऐसे ही उनका सारा दिन गुजरता था। एक दिन टूनी लूसी से कहती है, देखो ना लूसी बहन, ये कालू कौवा और गोरी कौई को कुछ काम नहीं है, सबको परेशान करना, दूसरों को दिक्कत देना, यही उनका काम है। हाँ तुम सही कह रहे हो, मैंने क्या सोचा है कि हम लोग इनको समझाते हैं, शायद उनकी बुद्धि में और कुछ समझे। ठीक है चलो हम दोनों लोग चलते हैं और उनको समझाते हैं। उसके बाद जब तक टूनी कालू कौवे को समझाने जाती है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को एक लाइक कर दो और प्यारा सा कमेंट कर दो, अपना प्यारा सा कमेंट में नाम लिख दो प्लीज। टूनी कालू कौवे और गोरी के पास जाती है और कहती है, गोरी बहन कालू कौवे आप ऐसा क्यों करते हो, आप बहुत गलत करते हो, क्यों पंछियों को परेशान करते हो। टूनी बहन हम किसी पंछी को परेशान नहीं करना चाहते, हम किसी को कुछ भी नहीं करना चाहते, लेकिन हम क्या करें, हमारा टाइम पास नहीं होता है, हमारी जानबूझ के किसी से भी लड़ाई हो जाती है, हम नहीं करना चाहते फिर भी। तुम ही बताओ हम क्या करें। आप एक काम कर सकते हो कालू कौवे गोरी कौई उल्लू बाबा के पास जाओ, वो आपको कोई ना कोई हल बताएंगे और आपकी समस्या दूर कर देंगे। उसके बाद कालू कौवा गोरी कौई उल्लू बाबा के पास जाते हैं। उल्लू बाबा उनको एक जादुई घड़ी देते हैं और कहते हैं इस घड़ी को ले जाना, तेईस घंटे अच्छे काम करना, चौबीसवें घंटे में तुम्हारे साथ कोई अच्छी चीज होगी। अच्छा ऐसी बात है बाबा, सारा दिन अच्छे ही काम करेंगे। उसके बाद वो लोग घड़ी लाकर अपने घर में लगा लेते हैं। अगले दिन वो दोनों नदी में बहती हुई तितली की मदद करते हैं। वो बीमार बुलबुला को फल ला कर देते हैं। और शाम को कालू कौवा गोरी से कहता है, गोरी मुझे आज बहुत अच्छा लग रहा है, हमने आज पूरा दिन अच्छा काम किया, अब देखो ना तेईस घंटे पूरे हो गए हैं, चौबीसवां घंटा लगने ही वाला है, हम लोगों को अच्छा सा कोई इनाम मिलने वाला है। वो लोग इंतजार करते हैं लेकिन उन्हें कोई इनाम नहीं मिलता है। वो सुबह तक इंतजार करते हैं। अगली सुबह उनके पास उल्लू बाबा आता है। वो कहता है ये घड़ी तो साधारण घड़ी है, एक दिन अच्छा काम किया, बताओ तुम्हें अच्छा महसूस हुआ कि नहीं। हाँ बाबा ये बात तो है बाबा, अब से हम अच्छे ही काम करेंगे और किसी जादुई घड़ी के भरोसे नहीं बैठेंगे। तो गोरी कौई और कालू कौवा ऐसा कहते हैं। कुछ समय बाद गोरी कौवी एक छोटे से अंडे को जन्म देती है, उसमें प्यारा सा बच्चा निकलता है और उसे देखने के लिए टूनी और लूसी कबूतरी आते हैं। वो लोग बहुत ज्यादा खुश थे। टूनी कालू से कहती है, देखा कालू भाई, आपने अच्छे काम किए, आपको अच्छे काम का फल मिला ना, देखा आपको संतान सुख भी मिल गया ना। हाँ टूनी बहन, ये तो तुम सही कह रहे हो, हम लोगों ने अच्छे काम किए इसलिए हमें भगवान ने अच्छे कामों का फल दिया। अब हम किसी जादुई घड़ी के भरोसे नहीं, अब से तो हम अच्छे ही काम करेंगे। दोस्तों, हमें हमेशा अच्छे अच्छे काम करने चाहिए और किसी जादुई घड़ी के भरोसे नहीं बैठना चाहिए।